भारत राजसी घोड़ों के खुरों के निशान से जुड़ा एक मनोरम इतिहास समेटे हुए है। marwadi घोड़ों से, जो अपने विशिष्ट घुमावदार कानों के लिए जाने जाते हैं, तेज kathiyawadi और मजबूत मणिपुरी तक प्रत्येक नस्ल सदियों पुरानी विरासत की कहानी रखती है। ये घोड़े युद्ध में साथ ही शाही स्थिति के प्रतीक और राष्ट्र के सांस्कृतिक ताने बाने के अभिन्न अंग रहे हैं। भारत घोड़े के शौकीनों और प्रजनकों के लिए एक असाधारण गंतव्य के रूप में उभर रहा है। अपनी प्राचीन परंपराओं से लेकर आधुनिक घुड़सवारी गतिविधियों तक भारत घोड़ों की कृपा और शक्ति से मोहित लोगों के लिए एक विशिष्ट अनुभव प्रदान करता है। आइए बात करते हैं भारतीय घोड़ों की नस्लों के बारे में। भारतीय घोड़ों की नस्लें दस प्रकार की होती हैं। हमारे देश के अलग अलग घोड़े की नस्ल के नाम जान लेते हैं, फिर अगले वीडियो में हर एक नस्ल का विवरण मैं चर्चा करूंगा। भूटिया घोड़ा सिक्किम और उत्तरी भारत के दार्जिलिंग जिले के छोटे पहाड़ी घोड़ों की एक नस्ल है। इसमें मंगोलियाई और तिब्बती नस्लों से कुछ समानता है। सामान्य कोट का रंग खाड़ी और ग्रे है। चुम्माटी नस्ल हिमालय की मूल निवासी है। चुम्माटी घाटी में उत्पन्न होती है और मुख्य रूप से हिमाचल प्रदेश में पाई जाती है। वे एक छोटी पहाड़ी नस्ल हैं जो कठिन परिस्थितियों का सामना करने में सक्षम हैं। उत्तरी भारत का मूल निवासी स्पीति घोड़ा एक छोटा पहाड़ी टट्टू है जिसका नाम स्पीति नदी के नाम पर रखा गया है। हालांकि उनकी उत्पत्ति के बारे में बहुत कुछ ज्ञात नहीं है, लेकिन वे मंगोलियाई और तिब्बती नस्लों से समानता रखते हैं और zanskari नस्ल से निकटता से संबंधित हैं। मणिपुरी टट्टू की एक दुर्लभ नस्ल है जो पूर्वोत्तर भारत के मणिपुर में पाई जाती है। विशेषज्ञों का मानना है कि वे अन्य टट्टू स्टॉक के साथ साथ मंगोलियाई जंगली घोड़ों और अरबियों के वंशज हैं। zanskari उत्तरी भारत में लद्दाख के मूल निवासी टट्टू की एक छोटी पहाड़ी नस्ल है। इस नस्ल को इसका नाम जांस्कर घाटी से मिला है। भीमथड़ी या दक्कनी घोड़ा एक दुर्लभ भारतीय नस्ल है जो लगभग विलुप्त हो चुकी है। इस नस्ल को 18वीं और 19वीं शताब्दी में स्थानीय टट्टुओं के साथ अरबी और तुर्क नस्लों को पार करके विकसित किया गया था। सिकांग घोड़ा इन भारतीय घोड़ों की नस्लों ने अश्व जगत को एक आधार प्रदान करने में मदद की है। उनकी अद्वितीय शक्तियों और मजबूत सहन शक्ति ने ऐसे घोड़े तैयार किए हैं जो इच्छुक, स्वतंत्र और बुद्धिमान हैं। kathiyawadi नस्ल का marwadi नस्ल से गहरा संबंध है। kathiyawadi घोड़ों की उत्पत्ति पश्चिमी भारत में गुजरात के काठियावाड़ प्रायद्वीप से होती है।
मारवाड़ी घोड़ा भारत की सबसे अनोखी और पहचानी जाने वाली घोड़े की नस्ल है। नस्ल की उत्पत्ति राजस्थान के मारवाड़ या जोधपुर क्षेत्र से हुई है, जहां उन्हें पहली बार बारहवीं शताब्दी में एक भयंकर घुड़सवार घोड़े के रूप में पाला गया था, जो अरबियों और स्थानीय टट्टुओं के वंशज थे। तो ये थी हमारी भारतीय घोड़ों की नस्लें। अगले व्लॉग में हम उनकी विशेषताओं पर चर्चा करेंगे, तो बने रहिए। धन्यवाद। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।